It's my side की तरफ से दिल की गहराइयों से सबको ईद मुबारक। उम्मीद है आप लोग अच्छी तरीके से अपनी ईद को एंजॉय कर रहे होंगे। अस्सलामुअलैकुम, welcome to new video video welcome new special Eid vlog। और eid vlog में है ज़बरदस्त किस्म के शाही टुकड़े और सिंगापुरी राइस की रेसिपी जो मैंने अभी ईद के पहले दिन बनाई थी और मैंने आप कहा आपके साथ उनकी रेसिपी शेयर करूं। तो सबसे पहले शाही टुकड़े की रेसिपी शेयर करेंगे। शाही टुकड़ों के लिए मैंने लिया है ब्रेड लिया है, तकरीबन मैंने ये सात स्लाइस लिए हैं ब्रेड के। और इसके बाद मैंने लिया है तकरीबन एक कप मैंने चीनी ली है, दूध लिया है मैंने पूरा एक डब्बा, एक तकरीबन डेढ़ किलो का ये मेरा दूध है। इलायची पाउडर लिया है, एक कप चीनी लिया है। अच्छा, मैंने दो अंडे भी लिए हैं और ये जर्दे का जो मेरे पास कलर है, फूड कलर जो होता है ऑरेंज, वो मैंने वो भी लिया है। अच्छा, ये मेरी special रेसिपी है जो मेरी अम्मी की है। तो बस मैं जो कुछ रेसिपियाँ मेरी अम्मी की बनाती हूँ तो बस मुझे अम्मी की बहुत याद आती है और ईद त्यौहार के दिन तो अम्मी की, अब्बू की बहुत ज़्यादा याद आती है। बस ये हम बीच में से स्लाइस लेंगे और तकरीबन सारे स्लाइस को इस तरह कट कर लेंगे। इससे आपके शाही टुकड़े का शेप बहुत अच्छा आता है। बस शाही टुकड़े बनाने के लिए पहले हम उनके फ्रेंच टोस्ट बनाएंगे। दो अंडे लिए हैं, तकरीबन चार टेबल स्पून चीनी डाली है, उसमें मैंने हाफ़ कप दूध डाला है और अच्छे से इसको हम फेंट लेंगे। अच्छा, मैं ऐसे ऐसे फ्राई नहीं करती टोस्ट को, उनको फ्रेंच टोस्ट बना के उनको शैलो फ्राई करेंगे। अक्सर लोग जब शाही टुकड़े बनाते हैं तो सिर्फ फ्राई कर लेते हैं, लेकिन मैं फ्रेंच टोस्ट बनाती हूँ। अच्छा, बाकी दूध हमने पैन में लिया, उसमें भी चीनी डालेंगे, इलायची पाउडर डालेंगे और इस दूध को हमने पकाना है। हाफ़ कप दूध उसी में से लिया, उसमें थोड़ा कलर डाला, फूड कलर, और इसमें शामिल कर दिया। अच्छा, कुछ लोग कस्टर्ड बना के भी डालते हैं, लेकिन मैं इसको बहुत अच्छे से पकाऊंगी। जैसे हमने अपने शीर खुरमे को बनाया था, उसका लिंक भी ऊपर डाल दूँगी, वो वीडियो भी जाके चेक कर सकते हैं। वो बहुत ज़्यादा मज़े का शीर खुरमा बनता है। अच्छा, अगर आपको लगे कि आपका डार्क नहीं हो रहा तो आप यहाँ पे कॉर्नफ्लोर भी डाल सकते हैं, अदरवाइज़ ये ऐसे ही गाढ़ा हो जाता है पक पक करी। बस देखें, यहाँ मैंने अपने फ्रेंच टोस्ट सेक लिए हैं कितने। अब जब इसको आप फ्रेंच टोस्ट को खाएंगे ना तो ये बहुत ज़्यादा ही टेस्टी लगेंगे, अंदर तक मिठास अंदर तक की आएगी। बस इसको असेंबल कर लेंगे। बहुत थोड़ा सा जो हमारा देखें, ये जो मैंने बनाया था बहुत अच्छा गाढ़ा हो गया, देखिए। अच्छा, फ्रिज में रखेंगे ठंडा करके ये और गाढ़ा हो जाएगा। इस पहले पैन में अपना ये मिल्क वाला मिक्सचर डालेंगे अच्छे से, ताकि हमारे नीचे तक की अच्छे से मॉइस्चर हो जाए सारे। इनको सेट कर लेंगे और फिर अपना जो मिक्सचर है इसके ऊपर अच्छे से फैला देंगे। अच्छा, तकरीबन मैंने दो डिश बनाई थी, जैसे कि मेरी तो दावत थी, मेहमान ज़्यादा आने थे और ये इतने ज़्यादा टेस्टी होते हैं और ये इतने ज़्यादा मज़े के बने थे कि बहुत सबको बहुत पसंद आए। तो ये ज़रूर आप अपनी रेसिपी शामिल करें। और इस तरह की चीज़ें होती हैं ना तो अपने वालिदैन भी बहुत ज़्यादा याद आते हैं। मुझे तो जैसे आज अम्मी अब्बू बहुत याद आ रहे हैं, अल्लाह ताला मेरी अम्मी अब्बू की बहुत मग़फ़िरत फ़रमाए, उनको बहुत अर्श पे आला मुकाम दे। त्योहारों के माँ बाप मौके पर माँ बाप बहुत याद आते हैं, तो आपके माँ बाप ज़िंदा हैं तो उनकी खूब खिदमत करें, उनकी खूब दुआएँ लें, इसलिए ये चीज़ें फिर दोबारा नहीं मिलती। शाही टुकड़े हमने रख दिए हैं फ्रिज में और यहाँ बनाएंगे सिंगापुरी राइस का सामान लेंगे, जिसके लिए मैंने एक पैकेट स्पैगेटी लिया है, तमाम सब्जियाँ जिसमें मैंने शिमला मिर्च है मेरी, और हरी प्याज है, गाजर है, गोभी है, सबको जूलियन कटिंग में काटा है, तकरीबन डेढ़ डेढ़ कप तकरीबन सारी ली हैं। इसके अलावा मैंने काली मिर्चें ली हैं, अदरक लहसुन ली है और नमक लिए तकरीबन मैंने सब दो दो चमचे लिए हैं, लेकिन इनका इस्तेमाल थोड़ा ज़्यादा होता है। इसके अलावा मैंने सोया सॉस लिया है, सिरका लिया है, हॉट सॉस लिया है और पेरी पेरी सॉस भी, सीजनिंग भी ली है। बस पैन में मैंने अदरक लहसुन डाला है, ऑयल डाला है चार टेबल स्पून, सारी सब्जियां डाल के एक एक करके उनको फ्राई करेंगे और साथ साथ मसाले भी ऐड करते जाएंगे। जैसे मैंने फिर काली मिर्च डाली है, पेरी पेरी सीजनिंग डाली है दो चमचे, इसके अलावा मैंने फिर नमक डाला और मैंने इसमें फिर डाला है अपना सोया सॉस, तकरीबन चार चमचे सोया सॉस, फिर चिल्ली सॉस, हॉट सॉस, तकरीबन सब तीन तीन चमचे डाला है। आप इनको चखते जाएंगे और अपने टेस्ट के मुताबिक इनमें अगर कम ज़्यादा लगेगा तो शामिल भी करते जाते हैं। और इसके बाद मैंने आखिर में इस्तेमाल किया तकरीबन चार चमचे मैंने इसमें केचप भी शामिल किया, ज़्यादा इन्हेंस हो जाता है। अच्छा, बस इसकी चिकन बना लेंगे सिंगापुरी राइस के लिए। उसके मैंने मैंने चिकन लिए है, तकरीबन साढ़े सात सौ ग्राम मैंने चिकन लिया है। इसके अलावा वही इंग्रेडिएंट्स हैं, सोया सॉस, चिल्ली सॉस, सिरका और हॉट सॉस, काली मिर्च है, केचप है। तो बस इसके लिए चिकन बना लेंगे। इस प्रोसीजर थोड़ा सा लंबा होता है सिंगापुरी राइस का, से थोड़ा टाइम कंज्यूमिंग होता है, लेकिन बनते बहुत ज़्यादा हैं तो इसलिए ज़रूर ट्राई करें, इसलिए कि सबको बहुत पसंद आते हैं। मेरे घर में तो सबने बहुत ज़्यादा शौक़ से खाए हैं। बस अदरक लहसुन फ्राई करेंगे, इसमें चिकन डालेंगे, चिकन को अच्छे से ट्रांसपेरेंट करेंगे। और चिकन को आप किसी भी तरीके से बना सकती हैं, बस हमें चिकन का टेस्ट बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त सा चाहिए, खट्टा मीठा सा और मिर्च, ताकि जो हमारा सिंगापुरी राइस का ना गेम चेंजर दो चीज़ें होती हैं यहाँ पे। आप जितना अच्छा चिकन बनाएंगे ना, आपका बिल्कुल पूरा सिंगापुरी राइस का टेस्ट चेंज हो जाएगा। बस मैंने नमक ऐड किया है, थोड़ी सी चिकन ट्रांसपेरेंट हो गई, थोड़ा पकाएंगे। थोड़ा मैंने यहाँ पे काली मिर्च ऐड करी है, कुटी मिर्च ऐड करी है अपने सॉल्ट के, अपने टेस्ट के मुताबिक। और इसके बाद फिर मैंने इसमें सोया सॉस, सिरका sauce, chilli sauce, hot sauce और फिर मैंने केचप भी शामिल किया है। और अच्छे से चिकन को ढक के थोड़ा सा पका भी लेंगे ताकि हमारी चिकन का सब चीज़ों का टेस्ट अच्छे से चिकन में आ जाए और चिकन हमारी बहुत ज़बरदस्त किस्म की खट्टी मीठी सी चिकन बन जाए। देखें, ये तो बोनलेस चिकन लगती ही बहुत मज़े की है और होती भी बहुत अच्छी भी, खूबसूरत भी लगती है और होती भी पकती भी बहुत ज़्यादा मज़े की है। हमेशा किसी भी दावत का मेन्यू रखने में ये बात बहुत अच्छी होती है कि आप ऐसा मेन्यू रखें जो आपके गेस्ट को बहुत पसंद आए। इसके अलावा मेरे मेन्यू में कढ़ाई भी थी और जिसकी रेसिपी मैंने अभी दो दिन पहले शेयर करी है, उसका लिंक भी मैं ऊपर डाल दूँगी, वो भी आके चेक कर सकते हैं। वो भी बहुत ज़्यादा माउथ वाटरिंग कढ़ाई थी और सबको बहुत ज़्यादा पसंद आई। तो ऐसा ही मेन्यू रखें अपनी दावत का, ख़ासतौर पे ईद की दावत का, कि सब सबको चीज़ें पसंद आएँ। और ये चीज़ें जो होती हैं सिंगापुरी राइस या जो इटालियन खाने हम बनाते हैं, वो बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आते हैं, तो बच्चे भी इसमें खुश हो जाते हैं। बस चिकन बनाने की चिकन हमारी रेडी हो गई थी। इस वक्त हमने सॉस बना लिया है, आधा कप मायोनीज़ लिया है, उसमें हमने चार टेबल स्पून केचप डाला है, तीन टेबल स्पून मैंने इसमें सिरका शामिल किया है और एक टी, टी स्पून मैंने काली मिर्च डाली है और थोड़ा सा नमक शामिल किया और अच्छे से इसको फेंट लिया है। और किसी भी पाइपिंग बैग में या किसी भी, मेरे पास एक बोतल थी, मैंने उसमें डाल दी ताकि हमें जब हम असेंबलिंग करेंगे अपनी तो उसको डालने में आसानी रहे। ये होने के बाद मैंने तकरीबन तीन कप चावल लिए थे और उनको भी बॉयल कर लिया था। और ये मेरे पास चावल आ गए थे बॉयल करे हुए, मैंने इनको अपने अच्छे से एक डिश में सर्व कर लिया था। इसके बाद मेरी स्पैगेटी भी रेडी थी, तमाम चीज़ें रेडी हो गई थी, बस हमें असेंबल करना था। और देखें कितना उस वक्त मुश्किल लग रहा था, लेकिन अब बिल्कुल आसानी से असेंबल हो गई। स्पैगेटी डालने के बाद हम ज़बरदस्त किस्म की अपनी चिकन जो हमारी वो भी रेडी हो गई है, इसमें डाल देंगे। और कितना अच्छा टेस्ट लग रहा है और कितना अच्छा लुक आ रहा है। इसके बाद हम अपनी दूसरी भी डिश रेडी कर लेंगे। बहुत ज़बरदस्त रेसिपी बनती है, आपने इसको ज़रूर ट्राई करना है और इस ईद पे ट्राई करना है और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना है कि रेसिपी कैसी लगी है और जो जो ट्राई करे वो भी बताए कि किसने किसने ये रेसिपी ट्राई करी है। और जो मज़ेदार सा सॉस है वो उस पर डाल देंगे। यकीन करें ये सॉस इतना अच्छा बनता है और सिंगापुरी राइस का टेस्ट एकदम से दोबारा कर देता है। बस वो ज़बरदस्त किस्म का, यहाँ तो मेरे तो घर वाले ये जो सॉस है अलग से रख के भी खाते हैं, इतना ज़्यादा पसंद है। अच्छा, बस इसको एक नया टेस्ट देने के लिए थोड़ा सा बघार कर लेंगे। थोड़ी सी मैंने जूलियन हरी मिर्च ली है और थोड़ी सी अदरक ली है, दोनों को जूलियन कटिंग में काट लिया है। थोड़े से तेल में अच्छे से थोड़ा सा क्रिस्पी होने तक फ्राई करेंगे और जैसे ही ये फ्राई हो जाएंगे हम अपने इस पर अपने सिंगापुरी राइस पे स्प्रिंकल कर देंगे। इस ये जो आप मसाला कर डालते हैं इससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा, ये ज़रूर बघार करें। बस ज़बरदस्त किस्म के सिंगापुरी राइस रेडी टू ईट हैं, खाने के लिए कितने तैयार हैं और शक्ल से ही कितने टेम्पटिंग लग रहे हैं कि आप भी बोलेंगे वाह जी वाह, लाजवाब। और बस इसके बाद हमने अपने जो हमारे शाही टुकड़े थे उसकी भी गार्निशिंग कर लेते हैं, जैसे कि वो उसको मैंने फ्रिज से निकाल लिया था और मैं फ्रिज से निकालने के बाद देखती हूँ, दिखाती हूँ आपको। अच्छा, यहाँ मैं आपको व्हिपिंग क्रीम का बता दूँ, मेरे पास थोड़ी सी क्रीम जो है वो नहीं थी तो मैंने व्हिपिंग क्रीम डाली थी। आप जो नॉर्मल क्रीम होती है वो डाल सकते हैं या ना भी डाल सकते हैं तो भी इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा आता है। बस थोड़ा सा हमने पिस्ते बादाम को कट कर लिया था और देखें उस पर स्प्रिंकल कर लिया है। ज़रूर शाही टुकड़े इसमें आप चांदी का वर्क भी डाल सकते हैं, लेकिन चांदी का वर्क इतना ज़्यादा कॉस्टली हो गया है कि लेना ही मुश्किल हो गया है ना। तो चांदी का वर्क मुझे इतना ज़्यादा पसंद है, बहुत अच्छा लगता है इसके ऊपर। हमारी दोनों चीज़ें रेडी हो गई हैं, ज़बरदस्त किस्म के शाही टुकड़े और बहुत ही ज़बरदस्त किस्म के सिंगापुरी राइस। ज़रूर ज़रूर ट्राई करना है, करके बताना भी है कि रेसिपीज़ कैसी लगी हैं और कौन सी रेसिपीज़ आपने अपने ईद पे ट्राई करें। अपना बहुत सारा ख्याल रखना है और रमज़ान की तरह ईद पे भी ये बात याद रखनी है, it's my side, क्योंकि no wrong no right, it's my side.